आज बनाने जा रहे हैं अंडे के वड़े अब हम दालेंगे मैये बॉइल अंडे लिये हैं हम लोग पांच अंडे उसमें से हाफ कटिंग करें हैं को तो में इसमें रेड चिली पॉडर एक चमच सौल्ट एक चमच यह जाएखाद भी जाल सकते हैं आप सौल्ट अजवाइन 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 आप तो उसको अवाइब भी कर सकते हैं मुझे अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है मुझे अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इसके लिए मैं दालती है थोड़ी हल्दी थोड़ा अख़ा धनिया हम इसको हाथ से ही मसर के ऐसा डालेंगे हो तो मिर एक तरफ हमने ओईल जरम होनी के लिए राख दिया है आप इसको मिक्स करेंगे जादा पतला नहीं करना है हमें बिल्कुल मीडियम करना है क्यूंकि ज्यादा पतला होंगा तो अंडे बॉइल अंडे के ऊपर नहीं बैठेंगा हो इसके लिए हम लोग इसको अच्छा सा मिक्स करेंगे इसको हम अच्छा सा मिल करेंगे क्यूंकि इसमें लंग्स नहीं बना चाहिए इसमें लुंडियम जो बनते हैं तो इसमें अंडे फूर्ट अंडा पाट जाएंगा फिर अंडे जर्दी निकल जाएंगी इसको अच्छा स्वाम लोग मिक्स करेंगे तक लिए यह बहुत ही स्नैक टाइम में अपन चाय के टाइम में जा या नास्टे में खा सकते हैं बहुत ही अच्छा बनता है बॉइलंगी का अच्छा सब्सक्राइब करने रख दिया है बहुत ही इजी है और बहुत ही कम टाइम में बनता है अच्छा से अच्छा यह दिखो टैक्चर हो गया है अच्छा सा पूरा और पाइंगे आप चुटकी बर सोड़ा भी दाल सकते हैं थोड़ा सोड़ा दाल सकते हैं थोड़ा चुटकी बरी दालें ज्यादा नहीं करना है में कर दिया है अब इसमें हम डीप करेंगे डीप करके दालेंगे लिए कि मैंने एक में से आदा आदा कर चुकी हूं अब हम दो इसको डालेंगे दालेंगे तेर गरम नहीं हो चुका है अब हम तेर गरम हो चुका है अन्दा दालेंगे अब श्रोज़ को यह लाड़े में अब अच्छा सा गोर्ड़न फ्राइब हुए तक है ना पास ही रखना आया में चुलिको इंकि वह अच्छा सा एक गोर्ड़न ब्राउं हुए तक तक तरने का है में अब यह हो चुके हैं अपने बड़े देखा आप गोर्ड़न गोर्ड़न नहीं कलर के अच्छा लगते हैं हमें तो हम गोड़न मी तबर के निकाल जाएं अब क्यों हो जाए है कि यह ज्यादा आठा पत्ला हो जाएंगा तो अंड़ा फटना चाले हो जाएंगा बहुत गंदा तेल हो जाएंगा हमारे रेडी हैं वड़े अंड़े के आप भी ट्राइ कीजिए बहुत ही अच्छे बनते हैं लाइक कीजिए ट्राइ भी कीजिए लाइक करें सस्क्राइब करें कमेंट करें कैसे लगे आपको अंड़े के वड़े बाई अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे बाई